नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP News, मैं हूं आपके साथ दीक्षा चौधरी। आज आपके सामने एक ऐसा विशेष टॉपिक लेकर आए हैं जिसको लेकर कल से ये खबरों में बना हुआ है। हम बात करें किसानों की बात की। किसान अपनी मांगों को लेकर दिल्ली की सीमाओं पर डटे हुए हैं और तस्वीरें आपने देखी होंगी, सुबह से सुर्खियों में बनी हुई हैं। किसानों को रोकने के लिए दिल्ली पुलिस ने कड़े इंतजाम किए थे, यहाँ तक कि कंक्रीट सड़कों पर बिछाए हुए थे, बहुत सारे इंतजाम पुलिस की तरफ से किए गए थे। वहीं तस्वीरें आज ऐसी सामने आई कि किसानों और पुलिस की जो झड़प देखने को मिली, इस दौरान किसानों के ऊपर पुलिस ने आंसू गैस के गोले दागे और ये गोले ड्रोन के जरिए दागे गए। साथ ही साथ और तरीके से किसानों को रोकने की बेहद ज्यादा पुलिस के द्वारा कोशिश की गई। तो इन सारी बातों को लेकर हम बात करेंगे कि आखिरकार किसानों की मांग क्या है और ये जो मामला है आगे कितना तूल पकड़ेगा, क्योंकि ये देखने वाली बात है कि किसानों का कहना है कि हम छह महीने का राशन लेके आए हैं। तो फिलहाल इसी पे क्या आगे की किसानों की मांग है, इन सारी बातों के लिए आज मैं अपने सहयोगी से बातचीत करेंगे और आपको बताएंगे किसानों की मांग क्या है और आखिर सरकार का रुख कैसा है किसानों के प्रति और सरकार ने अभी तक क्या कुछ कहा है किसानों की मांगों को लेकर। तो मेरे साथ मेरे सहयोगी आलोक आलोक जी हैं। तो आलोक जी, मेरा सबसे पहला सवाल जो है, जो सुर्खी में आज सुबह से ही बना हुआ है, किसानों ने कहा था कि हम शांतिपूर्ण तरीके से आंदोलन करेंगे, लेकिन जो तस्वीरें सामने आ रही हैं उस पर कई तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं, क्या कहेंगे इसको लेकर आप?
जो उन्होंने शांतिपूर्ण तरीके से प्रदर्शन की बात दीक्षा कही थी, वो इस लिहाज से कही थी कि अगर उनको एंट्री मिल जाती है दिल्ली आने की, तो जाहिर सी बात है इस तरह से ना तो गहमा गहमी होती, ना आपस में पुलिस के साथ उनकी खींचतान होती और ना ही पुलिस को आंसू गैस के गोले दागने पड़ते। लेकिन जब उनकी एंट्री को रोका गया तब कहीं ना कहीं गतिरोध पैदा हुआ और उसके चलते कुछ ऐसी तस्वीरें सामने आई कि जिससे लग रहा है कि शायद हालात खराब हो गए हैं। लेकिन पुलिस के तमाम आला अधिकारियों ने, तमाम राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने और साथ ही जो भी सीमावर्ती राज्य हैं उनके जो आला अधिकारी हैं या जो उनके बड़े नेता हैं, उन सभी ने आश्वस्त किया है कि हालात हमारे नियंत्रण में हैं और किसानों से बातचीत की भी जा रही है। भारत सरकार के तीन प्रतिनिधि किसानों से मिल भी चुके हैं। आपको याद होगा कल शाम को एक मीटिंग शुरू हुई थी, उसमें पीयूष गोयल भी थे, नित्यानंद राय भी थे, अर्जुन मुंडा भी थे। इन सभी ने बातचीत की। हालांकि दो ही मसलों पर बातचीत फाइनल हो पाई, बाकी जो अन्य मुद्दे हैं, जो अन्य मांगे हैं, उन पर लगातार दीक्षा बातचीत की जा रही है किसानों से।
तो आलोक जी, उन किसानों की मांगे क्या हैं? क्योंकि हमने पहले देखा था कि तीन साल पहले भी किसान आंदोलन हुआ था और वो डेढ़ साल तक चला था, पूरा देश उसका कहना चाहिए पूरे देश ने देखा था किस तरीके से किसान वहां पे डटे हुए थे इतनी ठंड में, किसान अपनी मांगों को लेकर, और आखिरकार सरकार ने उनकी मांगे मानी थी। अब किसानों का कहना है कि उनकी मांगे जो है अधूरी हैं, उसी को लेकर फिर से किसानों का 2.0 जो आंदोलन है उसका नाम दिया जा रहा है। तो फिलहाल किसानों की मांगे क्या हैं जो रह गई थी?
सबसे पहले तो देखिए, हमें इस चीज़ में ये भ्रमित नहीं होना है कि ये वही किसान आंदोलन है। पिछली बार जो किसान आंदोलन बुलाया गया था वो संयुक्त किसान मोर्चा ने बुलाया था, इस बार वो संगठन नहीं है। इस बार है किसान मजदूर मोर्चा यानी केएमएम, जो कि सरवन सिंह पंढेर का है और ये संगठन पिछले ही साल जनवरी में बनाया गया, यानी जनवरी 2023 से पहले ऐसा कोई संगठन था नहीं। पिछली बार जो आंदोलन किया गया था उसमें 500 से ज्यादा किसान संगठन शामिल थे, इस बार केवल 250 हैं। और रही बात मांगों की, पिछली बार का आंदोलन अलग था, इस बार का आंदोलन अलग है, क्योंकि पिछली बार के आंदोलन का जो मूल केंद्र था वो था कृषि बिल का विरोध, जिसमें सरकार बाद में झुकी भी और कृषि बिल को वापस भी लिया गया। इस बार का मुद्दा एमएसपी है कि एमएसपी लागू किया जाए। तो हमको पहली बात तो इस चीज़ से भ्रमित नहीं होना है कि ये पिछला वाला आंदोलन है, ये 2.0 नहीं कहा जा सकता है, क्योंकि संगठन भी अलग है। जो संगठन पिछली बार शामिल हुए थे, जो नेता पिछली बार शामिल हुए थे, वो इस बार शामिल नहीं है और जो बैनर था, बैनर भी इस बार अलग है। दीक्षा।
लेकिन आलोक जी, उधर राकेश टिकैत का कहना है कि अगर सरकार किसानों की बात नहीं मानती है तो हम उनका समर्थन करेंगे। और दूसरा ये भी कहा जा रहा है कि आखिर एक तरफ चुनाव आने वाले हैं और उससे पहले किसानों का आंदोलन, क्या कहेंगे इस पर?
बिल्कुल, जिस तरह से जो राकेश टिकैत ने भी यहाँ पर बात कही, हालांकि वो भी इसमें शामिल तो नहीं हुए हैं क्योंकि बैनर उनका अलग है। वो जब पिछली बार शामिल हुए थे तो वो संयुक्त किसान मोर्चा के बैनर तले शामिल हुए थे। एमएसपी को लेकर सबसे बड़ी मांग है कि एमएसपी लागू की जाए। एमएसपी आपको याद होगा, एल के झा की एक कमेटी बनाई गई थी उन्नीस सौ चौंसठ में, उसके बाद एक आयोग का गठन हुआ और उस आयोग ने फिर धीरे-धीरे कार्य करना शुरू किया गया, उसको कृषि लागत आयोग कहा गया था, एसीपी। किसानों की मांग अगर आप आर्थिक तौर पर देखें तो दीक्षा ये सही भी करार दी जा सकती है, क्योंकि देखिए एमएसपी को अगर हम फसल का बीमा कहें तो ये गलत नहीं है, क्योंकि उतार चढ़ाव के बीच में मान लीजिए अगर कोई बम्पर स्टॉक कहीं पर आ गया, बम्पर स्टॉक को अगर आप इस तरह से कहें कि मान लीजिए किसी भी एक फसल का उत्पादन ज़रूरत से ज़्यादा हो गया तो उसकी कीमतें कहीं ना कहीं बाजार में डाउन हो जाती हैं। उसी से सुरक्षा देने के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य का कॉन्सेप्ट है कि इससे किसान सुरक्षित होते हैं। तो सरकार इस पर निश्चित तौर पर बातचीत भी कर रही है और जब कल पीयूष गोयल, अर्जुन मुंडा, नित्यानंद राय किसानों से मिले, सरवन सिंह पंढेर भी वहां पर थे, जो कि इस बार के मोर्चा के एक तरह से प्रेसिडेंट कहे जा सकते हैं, जो किसान मजदूर मोर्चा है, ये इन्होंने ही बनाया था। हालांकि एमएसपी को लेकर सरकार गंभीर है और अभी भी दावा किया गया है, वादा किया गया है सरकार की तरफ से कि हम एमएसपी पर निश्चित तौर पर आपको गारंटी देंगे और इस पर आगे बातचीत अभी की जाएगी।
लेकिन आलोक जी, सवाल ये भी खड़े हो रहे कि एक तरफ सरकार ने चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न का ऐलान किया है देने का, दूसरी तरफ बात करें जयंत चौधरी की, तो वो किसानों को लेकर किसान के समर्थन में रहते हैं, किसानों के नेता हैं। और दूसरी तरफ ये तस्वीरें आज जो ट्विटर पे देख लो आप, न्यूज़ चैनल पे देख लो, टीवी पे देख लो, जो तस्वीरें सामने आई उसको लेकर सवाल ये भी खड़ा किया जाए कि आखिरकार जो जयंत चौधरी हैं बीजेपी में शामिल हो गए, और दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि अब जयंत चौधरी इन तस्वीरों से क्या खुश होंगे, क्योंकि सरकार इस तरह का व्यवहार उनके साथ करिए, उनके किसानों के साथ करिए, अब किसानों की बात रखेंगे या नहीं रखेंगे?
नहीं, किसानों की बात तो देखिए चौधरी चरण सिंह भी रखते थे और जयंत चौधरी भी रखते हैं, लेकिन इस आंदोलन किस को सीधे तौर पर किसी नेता से जोड़ना भी ठीक नहीं है, क्योंकि जयंत चौधरी इस आंदोलन में ना तो पहले शामिल थे, ना ही अभी पूरी तरह से वो शामिल है। किसान की हित की बात करने का अर्थ ये एक ये बिल्कुल भी नहीं कि मान लीजिए अगर मैंने एमएसपी की गारंटी का अगर मैंने समर्थन कर दिया तो इसका ये अर्थ कतई नहीं हो सकता है कि मैं आंदोलन का भी समर्थन करता हूँ या जो आंदोलन के रास्ते हैं मैं उनका समर्थन करता हूँ। तो जयंत चौधरी किसानों की बात जरूर उठाते हैं, लेकिन अभी तक कोई भी नेता सीधे तौर पर इसका समर्थन करते हुए नजर नहीं आया, खुलकर बयान किसी ने नहीं दिया, क्योंकि हर कोई ये जानता है कि आने वाले दिनों में निश्चित तौर पर चुनाव होना है और अगर ज़्यादा माहौल खराब हो गया, पुलिस या किसानों के बीच में संघर्ष बढ़ा, तो उसकी तपिश जो होगी वो सिर्फ दिल्ली सरकार को महसूस नहीं होगी, वो सिर्फ हरियाणा सरकार को महसूस नहीं होगी, सिर्फ पंजाब सरकार को महसूस नहीं होगी। जनता के जरिए कहीं ना कहीं वोटों में भी एक बड़ा संदेश फिर दिया जा सकता है। तो इसको लेकर नेता सावधान है, किसान भी इस बात पर अड़े हुए हैं कि हम एमएसपी को लेकर, कर्ज को लेकर, डब्ल्यूटीओ से भारत के हटने को लेकर तमाम उनकी मांगे हैं। इस बार मांगे भी कुछ अलग हैं। पिछली बार कृषि बिल को वापस देने की मांग थी कि कृषि बिल को आप वापस ले लीजिए तो हम हट जाएंगे। कृषि बिल जैसे वापस लिया गया, किसान यहाँ से वापस चले गए। इस बार एमएसपी को लेकर है। साथ ही जो कृषि मजदूर हैं, क्योंकि जो ये मोर्चा है उस मोर्चे का नाम ही किसान मजदूर मोर्चा है, तो इस बार कृषि मजदूरों का भी जिक्र यहाँ पर किया गया है मांगों में कि जो मजदूर मान लीजिए मजदूरी करता हुआ कि कभी 20-22 साल की उम्र से उसने मजदूरी शुरू की और वो अट्ठावन साल का हो गया, तो इस बार ये भी मांग की गई है मोर्चे की तरफ से कि अगर अट्ठावन साल की उम्र से अधिक का कोई कृषि मजदूर है तो उसको पेंशन भी दी जाए। इस तरह की सामान्य मांगे हैं और सरकार इन मांगों को लेकर इनसे बात भी कर रही है और सरकार सकारात्मक मोड पे है और किसान जो आंदोलन के लिए आ रहे हैं वो भी इस मोड में है, वो संघर्ष करने की मोड में बिल्कुल भी नहीं है। वो भी चाहते हैं कि बातचीत हो जाए और फिर हम अपने घर जाएं और जो आर्थिक लाभ उनको मिलना चाहिए किसान होने के नाते, जो सुरक्षा उनको सरकार की तरफ से मिलनी चाहिए वो हमको मिले।
देखिए आलोक जी, एक तरफ आप जैसे आपने कहा कि एमएसपी की गारंटी मिलनी चाहिए, लेकिन पेच फंस क्या रहा है, क्योंकि इससे सरकार को नुकसान क्या होगा, ये जानना बेहद जरूरी है लोगों के लिए।
ये सिर्फ और सिर्फ जनसंख्या और राजस्व के हिसाब से सरकार अभी इसका आकलन कर रही है, क्योंकि पूरी तरह से किसी भी राज्य के हिसाब से अगर आप देखें तो हर राज्य की फसलों का जो एक पैमाना है वो अलग है। अगर आप दक्षिण भारत में जाएंगे तो वहाँ की जलवायु अलग है, वहाँ पर चावल की खेती ज़्यादा हो सकती है क्योंकि बारिश वहाँ पर औसतन यहाँ से कुछ ज़्यादा होती है। उत्तर भारत में आप आएंगे तो यहाँ पर गेहूँ की खेती अच्छी की जा सकती है क्योंकि यहाँ की जलवायु उस हिसाब से सूट करती है। तो सरकार को राज्य के हिसाब से पहले एक आंकड़ा इकट्ठा करना पड़ेगा, हर राज्य की कैपेसिटी क्या है, वहाँ पर उत्पादन कितना होता है, किस फसल में किसान ज़्यादा निवेश करते हैं, किस फसल के पैटर्न को किसान करना ज़्यादा पसंद करते हैं। क्योंकि अगर आप पंजाब जाएंगे तो पंजाब में अगर आप रोपड़ की तरफ जाएंगे तो वहाँ पर जो नकदी फसलें हैं कि जैसे मान लीजिए अंजीर की खेती हो गई या मान लीजिए शिमला मिर्च की खेती हो गई, इस तरह की फसलों पर किसान ज़्यादा फोकस करते हैं क्योंकि प्रति एकड़ उनको लाखों का मुआवजा, जो लाखों का उनको बेनिफिट है वो वहाँ से मिलता है। कि मान लीजिए अंजीर की खेती अगर आप एक एकड़ में करती हैं तो सात से आठ लाख के हिसाब से आपको फ़ायदा होगा। तो इसी हिसाब से सरकार के पास अभी कोई आंकड़ा इस तरह का है नहीं, क्योंकि न्यूनतम समर्थन मूल्य जब लागू किया जाएगा तो हो सकता है वो राज्यों के हिसाब से भी विषम बनाना पड़े, क्योंकि हर एक राज्य में वही न्यूनतम समर्थन लागू करना भी सही नहीं हो सकता और ये वाजिब भी नहीं हो पाएगा।
लेकिन आलोक जी, एक तरफ से पॉलिटिक्स भी इसमें आ गई है, जिस तरह से किसान आंदोलन कर रहे हैं उस हिसाब से पॉलिटिक्स भी आ गई है। कांग्रेस का कहना है कि जो किसानों की सीमा पे ऐसा लग दिया है कि जैसे इंडिया और पाकिस्तान का बॉर्डर है। वहीं अगर बात करें हरियाणा के गृह मंत्री अनिल विज का कहना है कि हम तो किसानों की बात करने के लिए राजी हैं, पर किसान ही नहीं मानने को राजी है हमारी बात। तो देखा जाए इसमें पॉलिटिक्स आ गई और दूसरी तरफ बीजेपी का कहना है कि अब किसान जो हैं अपने मुद्दे से भटक रहे हैं।
किसान मुद्दे से भटक रहे हैं या कोई ना कोई, देखिए जो सबसे बड़ी बात मैंने नोटिस की, जो पिछला आंदोलन था और जो ये आंदोलन है, विषय अलग हैं, इनके संगठन अलग हैं, इनकी मांगे बहुत ज़्यादा अलग अलग हैं, लेकिन जो सबसे बड़ी बात यह है, एक चीज़ इनमें कॉमन है, वो ये है कम्युनिकेशन गैप। सरकार के बीच में कोई ऐसा प्रतिनिधि पहले भी नहीं था जो सरकार तक इनकी बात को ठीक तरीके से पहुंचा पाए। जो मीडिया के माध्यम से, जो कुछ वीडियोस के माध्यम से सरकार तक पहुंच रही हैं वो हैं। जो एक प्रतिनिधि होना चाहिए कि एक जैसे शिष्टमंडल की एक बहुत ही पुरानी परंपरा है कि अगर आपको अपनी कोई बात रखनी है तो एक शिष्टमंडल या कोई कमेटी बना के सरकार के पास जाया जाता है, या सरकार अगर बातचीत करना चाहती है तो जैसे कल सरकार ने एक महत्वपूर्ण कदम उठाया,
पिछली बार नरेंद्र सिंह तोमर बीच में मीडिएटर बने थे और उस टाइम पे,
लेकिन वो बहुत बाद में हुआ। जो नरेंद्र सिंह तोमर आए तो वो बहुत बाद में हुआ, क्योंकि जो कम्युनिकेशन गैप था वो पिछली बार भी था और कम्युनिकेशन गैप अब की बार भी है। लेकिन सरकार ने इस बार बहुत तेजी के साथ पीयूष गोयल को, नित्यानंद राय को, अर्जुन मुंडा को ये कमान संभाल को संभालने के लिए आगे भेज दिया है। इनको भेजा भी गया, इन्होंने बातचीत भी की। अब कुछ मुद्दों को लेकर आपसी बातचीत होगी और इसमें निश्चित तौर पर बहुत जल्द कुछ सकारात्मक देखने को मिल सकता है।
लेकिन किसानों की बात करें, किसानों की वही मांगे हैं। देखा जाए उनकी एमएसपी गारंटी और उनका कहना है कि जो लखीमपुर खीरी में किसान मारे गए थे उनके परिवार को मुआवजा मिले, तो उनकी मांगे वही हैं। आखिरकार सवाल ये खड़ा होता है कि जब आ, सरकार की तरफ से आश्वासन दिया गया था, किसानों ने इंतजार किया, लिखित में आश्वासन दिया गया था कि आपकी जो भी मांग है उसे पूरा किया जाएगा, और लिखित में बोलने के बाद भी तीन साल तक किसानों ने इंतजार किया। कहना चाहिए कि उनका पेशेंस लेवल जो था उससे कि अब क्रॉस करने के बाद वो दोबारा आए हैं, लेकिन सवाल वही आ जाता है कि इलेक्शन से पहले ही क्यों? आखिरकार क्या ऐसी मजबूरी थी और कहीं इसके पीछे किसी और प्रोपेगेंडा तो नहीं है, या आखिर इसके पीछे कुछ क्या वजह रह सकती है?
देखिए, जहां तक नहीं, ठीक है, आप जो आप जो कहना चाह रही हैं वही लगातार सोशल मीडिया में इस वक्त चल रहा है। मतलब मैं मेन स्ट्रीम मीडिया की तो बात नहीं करूंगा, क्योंकि मेन स्ट्रीम मीडिया में बहुत ही संभल कर खबरें दिखाई जा रही हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि इसका इंपैक्ट क्या हो सकता है। सोशल मीडिया में जो चीज़ें लगातार चल रही हैं उनमें यही है कि ये दिखाया जा रहा है कि भाई पहले की मांगें पूरी नहीं हुई। कृषि बिल वापस करने की मांग थी, सरकार ने उसको मान लिया था। एमएसपी का जिक्र था, उसमें कमेटी बनाने की बात थी, उसको लेकर सरकार अभी भी गंभीर है। और जहां तक बात जो लखीमपुर खीरी वाले केस की है, वो मामला कोर्ट में है, उसमें सरकार कुछ भी सीधे तौर पर हस्तक्षेप नहीं कर सकती है। उसमें अजय मिश्र टेनी के ऊपर को लेकर जो बातें कही जा रही हैं वो भी मामला कोर्ट में है। जो आशीष मिश्रा की जमानत को लेकर या रद्द करने को लेकर बात हो रही है वो भी मामला कोर्ट में है, क्योंकि कोर्ट और सरकार में अंतर है ना। देखिए, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका तीनों के काम अलग हैं। अब जो न्यायपालिका के पास पहले से ही काम है उसमें न्यायपालिका ही कोई अपना फैसला दे सकती है।
हाँ, इस पर बहस हो सकती है, इस पर बातचीत हो सकती है, सरकार इसमें क्या बेहतर कर सकती है, इसमें से कुल मिलाकर संवाद हो सकता है। लेकिन सीधे इस नतीजे पर पहुंचे कि सरकार ये फैसला ले ले कि उनके कैबिनेट मंत्री के साथ क्या होना चाहिए, ये ये सरकार के हाथ में नहीं। और सरकार इसलिए भी बैकफुट में इस मामले पर नहीं जाना चाहेगी क्योंकि उनके मंत्री का सवाल है, अगर बैकफुट में जाती है तो पार्टी की प्रतिष्ठा भी दांव पर लगी हुई है, आने वाले दिनों में चुनाव भी है, तो सरकार इस मामले पर इसलिए ज़्यादा ध्यान नहीं दे रही। हाँ, एमएसपी को लेकर सरकार गंभीर हुई है, जो किसानों के कर्ज को लेकर बातचीत हो रही थी उसको लेकर भी सरकार गंभीर है कि कर्ज माफ किया जा सकता है अगर सकारात्मक बातचीत रहती है।
तो फिलहाल हमने आपस में बात करके यही आपको समझाने की कोशिश करी कि आखिर किसानों की मांग क्या है और सरकार उनके जो मांग है उसके खिलाफ क्या एक्शन ले रही है, उनको लेकर क्या चर्चाएं हो रही हैं। फिलहाल अब देखना ये दिलचस्प होगा कि आखिरकार ये जो आंदोलन है क्या रुख अपनाता है, क्योंकि आज की जो तस्वीरें आई सोशल मीडिया पे आपने देखी होंगी किस तरह की तस्वीरें सामने आई हैं। तो फिलहाल अब देखना ये होगा कि सरकार इस मामले को लेकर कितना, अ, किसानों के बीच बातचीत करती है और इस बातचीत का नतीजा क्या निकलता है। कैमरामैन अंगद कुमार के साथ मैं दीक्षा चौधरी, TNP NEWS. नमस्कार।